ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज मैं एक ऐसा यंत्र आपको दूंगा जो कि किसी को भी पलक झपकते ही आपके वश में कर देगा। इस यंत्र का निर्माण आपको करना है शुक्रवार के दिन। शुक्रवार के दिन आपको इस यंत्र को बनाना है और इसकी जो स्याही होगी वो लाल रंग की होनी चाहिए, चाहे वो सिंदूर हो, रोली हो या कोई भी कलर पेन हो, उससे आप लाल रंग से इसको बना सकते हैं। जब यंत्र निर्माण करें उस समय पर आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी होगी कि उस समय आपके समीप कोई ना हो, कोई ऐसी सुनसान, कोई ऐसा जंगल, कोई ऐसी गुफा में जाकर इस यंत्र का निर्माण करें। और यंत्र निर्माण के समय आप अकेले होने चाहिए, आपके आसपास दूर दूर तक कोई ना हो, तब इस यंत्र का निर्माण कीजिएगा। यंत्र निर्माण की विधि कुछ ऐसी है कि आपको शुक्रवार के दिन दोपहर को किसी जंगल में, किसी वन में या आसपास कोई नदी हो, वहां पर जाकर इस यंत्र का निर्माण करना है। निर्माण करते समय आप सबसे पहले ये देखें कि आपके आसपास कोई ना हो। जब आप ये सुनिश्चित कर ले कि आपके आसपास कोई नहीं है, तो जंगल के बीचों बीच एक गड्ढा खोदें। गड्ढा इतना गहरा हो कि ये जो यंत्र है ये अगर आप दोबारा निकालना चाहें तो निकले ना। और इसके बाद जो है इस यंत्र का निर्माण शुरू कर दीजिए। लाल रंग की स्याही से, अनार की कलम से। अनार की कलम बहुत ज़रूरी है, बिना अनार की कलम के आकर्षण के काम सिद्ध नहीं होते। तो अनार की कलम से इस यंत्र का निर्माण शुरू कीजिए। आपकी जो दिशा है वो होनी चाहिए जहाँ से सूरज निकलता है, उसकी तरफ मुंह कर लीजिए आप और यंत्र का निर्माण शुरू कर दीजिए। जब यंत्र निर्माण पूरा हो जाए तो जो भी आपके इष्ट देव हैं उनको नैवेद्य चढ़ाइए और उनसे जो भी आपकी कामना है वो बताइए कि गुरुदेव आपकी कृपा से इस जो मैंने कार्य किया है इसको सफल कीजिएगा। और आप पाएंगे कि हफ्ते भीतर आपका जो ये काम है ये पूरा हो जाएगा। यंत्र निर्माण के बाद आपको जो यंत्र है उसको उस गड्ढे में गाड़ देना है और उसके बाद आपको बिना पीछे मुड़े वापस आ जाना है। ये शुक्रवार के दिन ही करना है। यदि फिर भी कोई दिक्कत परेशानी आए, कुछ समझ में ना आ रहा हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं 9992841625। मैं चाहूँगा कि मुझे व्हाट्सएप ही करें, क्योंकि कॉल्स की जो लिमिट है वो बहुत ज़्यादा होगी, सेकंड्स के हिसाब से फ़ोन आ रहे हैं, तो आप मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा। अगर कुछ भी जानना हो तो व्हाट्सएप में पूछेगा, मैं इसका 24 घंटे के भीतर भीतर आपको इसका जवाब दे दूंगा। धन्यवाद।